दोस्तों, अगर आप retirement की प्लानिंग कर रहे हो तो एक बार ये वीडियो पूरा वॉच कर लेना, क्योंकि अगर ये वीडियो पूरा वॉच कर लेते हो तो दोस्तों आप इजीली समझ जाओगे कि retirement के लिए जो फंड होता है उसको कैसे सिलेक्ट करा जाता है। क्योंकि दोस्तों जब भी retirement की बात आती है तो हमारे दिमाग में एक ही शब्द घुसा रहता है, retirement. हम म्यूचुअल फंड में दोस्तों सर्च भी वही करते हैं कि retirement म्यूचुअल फंड, ये चीज़ सर्च करोगे, वहाँ पे जितने भी फंड्स आएंगे उनको आप एनालिसिस करोगे और इन्वेस्ट कर दोगे। इसलिए दोस्तों ये तरीका बिल्कुल गलत है, एक बार ये वीडियो वॉच कर लो जिससे आपकी आंखें खुल जाएंगी। एंड सेकंड चीज़ दोस्तों, इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि ऐसे कौन-कौन से दो ऐसे फंड बताऊंगा जिसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो retirement फंड्स में तो दोस्तों फ्यूचर में अच्छा खासा रिटर्न अर्न कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूँ आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे पहले एक चीज़ आप समझो, ठीक है, मैं आपको बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट समझाऊंगा जिससे ईजिली आप समझ सको। पहली चीज़ तो ये है दोस्तों, मान लीजिए आज आपकी उम्र है दोस्तों तीस साल की। अब आप ये चाह रहे हो कि फ्यूचर में मेरे retirement तक मेरे पास इतना पैसा जुड़ जाए, इतना कॉर्पस तैयार हो जाए जिससे फ्यूचर में कोई भी काम हो, ठीक है, किसी की शादी हो या फैमिली फंक्शन हो, कोई भी हो एक्स वाई जेड, वो सारे काम मैं कर सकूं बिना किसी बैंक से लोन लिए, तो वो सब चीज़ें पॉसिबल है। तो क्या होता है दोस्तों, जब भी बात आती है retirement की तो हमारे दिमाग में दोस्तों एक ही शब्द घूमता है, retirement. ठीक है, आप जिस भी एप्लीकेशन से इन्वेस्टमेंट करते हो उस एप्लीकेशन पे जाओगे, सिंपली सर्च पे क्लिक करोगे और क्या सर्च करोगे, retirement mutual funds. वहां पे दोस्तों आपको कंप्लीट लिस्ट मिल जाएगी, जैसे ICICI हो, ICICI retirement fund, HDFC retirement fund, SBI retirement fund, ठीक है, जितनी भी स्कीम्स होंगी वो सारी वहां पे शो हो जाएंगी आपको। लेकिन आप क्या करते हो, वो स्कीम उठाते हो, स्कीम उठा के आप यूट्यूब पे जाते हो, वहां पे देखते हो ये स्कीम सही है या नहीं। अगर सही होगी तो इन्वेस्टमेंट कर दोगे, अगर गलत होगी तो इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे। तो ये तरीका बिल्कुल गलत है। अब जेनुअल तरीका क्या है दोस्तों, आप देखो दोस्तों म्यूचुअल फंड में बहुत सी स्कीम है, ठीक है, बहुत सी स्कीम्स हैं, उन्हीं स्कीम में से एक स्कीम है retirement स्कीम, ठीक है। लेकिन दोस्तों हम पूरे म्यूचुअल फंड की बात करें तो पूरे म्यूचुअल फंड के अंदर जो सबसे ज़्यादा हमको रिटर्न मिलता है ना, वो किस में मिलता है, इक्विटी के फंड्स में, ठीक है। आप कंप्लीट एनालिसिस कर लेना, पूरे म्यूचुअल फंड के अंदर सबसे ज़्यादा जो आपको रिटर्न मिलता है वो इक्विटी फंड्स के अंदर ही मिलता है। क्लियर है यहाँ तक? अब यहाँ पे ये चीज़ देखो, सिंपल सा कंसेप्ट है दोस्तों। अब retirement का जो प्लान होता है ना दोस्तों, पहली चीज़ तो ये है, इसमें लॉकिंग पीरियड होता है फाइव ईयर का।
पाँच साल से पहले पहले आप आपका पैसा नहीं निकाल सकते हो। क्लियर है? अब दोस्तों पहली चीज़ तो ये है, ये है ज़िंदगी, कल क्या होगा हमें कुछ नहीं पता। अब मान लीजिए आज खुदा ना खास्ता दोस्तों कोई ऐसी इमरजेंसी होती है, आपको मनी की रिक्वायरमेंट पड़ जाती है, तो दोस्तों पैसा आपका ही है, लेकिन ये पैसा किसी काम का नहीं है क्योंकि पाँच साल के लिए लॉक हो गया, आप इस पैसे को नहीं निकाल सकते हो। पहली चीज़ यहाँ तक क्लियर है। अब आपके दिमाग में बात आ रही होगी कि सर यह है retirement की प्लानिंग, तो नॉर्मल सी बात है हम 25-30 साल तक का हम गोल लेके चल रहे हैं, तो नॉर्मल सी बात है सर हम पाँच साल का लॉकिंग पीरियड क्यों देखेंगे। अच्छी बात है आप लॉकिंग पीरियड नहीं देखोगे, लेकिन अब आप यहाँ पे भी देखो, देखो क्या है, हम हम retirement की तैयारी कर रहे हैं, इसलिए हमारे दिमाग में कौन सा शब्द घुसा हुआ है, retirement. हम सब जगह यही सर्च कर रहे हैं कौन सा retirement फंड अच्छा है। लेकिन दोस्तों अब एक बात सोचो, अगर आप retirement की तैयारी करते करते, ठीक है, इक्विटी के अंदर पैसा लगाओ, मतलब retirement के जो फंड्स होते हैं उसमें अगर इन्वेस्टमेंट ना करके नॉर्मल इक्विटी के फंड्स में इन्वेस्टमेंट करो और आपके माइंड है उसका सेट माइंड सेट आपका ये रखो कि मैंने पैसा retirement फंड में ही लगाया है। देखो इक्विटी है, मान लीजिए इसका गोल है मुझे तीस साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, मान लीजिए आपने तीस साल के लिए इन्वेस्टमेंट करा, ठीक है। अब दस साल बाद ही दोस्तों क्या हुआ, फैमिली को फैमिली का कोई फंक्शन आ गया, कोई इमरजेंसी आ गई, तो आपने क्या करा, ये सोचा कि मेरा जो ये पैसा है तीस साल के लिए इन्वेस्ट करा, इसमें से मैं कुछ पैसा निकाल लेता हूँ। तो आपने क्या करा, दस साल बाद ही वो पैसा निकाल लिया, ठीक है। क्यों निकाल लिया? क्योंकि नॉर्मल सी बात है ये इक्विटी फंड है। अगर यहाँ इक्विटी की जगह ये कौन सा फंड होता है, retirement का होता, तो आपके दिमाग में कौन सा शब्द घूमता है, retirement. नहीं यार ये मेरे retirement के लिए है, मेरे फ्यूचर के लिए है, मेरे बुढ़ापे के लिए ये पैसा है, तो ये पैसा मैं नहीं निकाल सकता। बस ये आपका माइंडसेट है। तो जो retirement में जो आप पैसा लगा रहे हो ना, वही पैसा आप इक्विटी में लगाओ और आपका माइंडसेट ये रखो कि मैंने जो पैसा लगाया है वो retirement फंड में ही लगाया है। क्योंकि दोस्तों retirement फंड में आपको जो रिटर्न मिलेगा उससे लाख गुना अच्छा रिटर्न आपको इक्विटी के फंड्स में मिलेगा। पहली चीज ये समझो। इसका अगर एक्सपेंस रेशियो देखोगे retirement फंड्स का तो काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन इक्विटी के फंड्स का एक्सपेंस रेशियो देखोगे तो कम मिलेगा आपको। दूसरी चीज हो गई। तीसरी चीज दोस्तों, इसमें लॉकिंग पीरियड मिलता है आपको पांच साल का। खुदा ना खास्ता अगर कोई इमरजेंसी होती है, पैसों की मनी की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो आपका पैसा ही आप खुद नहीं निकाल सकते हो। क्लियर है। लेकिन इक्विटी फंड्स के अंदर दोस्तों आपका पैसा आप निकाल सकते हो, एक्सेस लोड पे कर सकते हो, एक साल के अंदर अंदर भी आप आपका पैसा निकाल सकते हो। तो मैंने कंप्लीट दोस्तों डिफरेंस आपको बता दिया है। कहने का मतलब है आपका जो माइंडसेट है ना, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर आप retirement की प्लानिंग कर रहे हो तो सिर्फ retirement वाले फंड में ही इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आप नॉर्मली जितने भी फंड हैं, large cap, mid cap, small cap, flexi cap, इनमें भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। क्लियर है? तो मैंने यहाँ पे कंप्लीट आपको बता दिया जिससे इजीली आपको समझ में आ सके। तो चलिए सर, आपने इतना कुछ तो बता दिया, अब ये भी बता दीजिए कि retirement के कौन से वो फंड हैं। दोस्तों जो मैं आपको ये दो फंड बताऊंगा, ये फंड दोस्तों देखना काफ़ी अच्छे फंड हैं, लेकिन ठीक है, ये फंड दोस्तों मैंने इसलिए सेलेक्ट करे हैं क्योंकि इनका रिटर्न काफ़ी अच्छा है और उनका फ्यूचर भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन दोस्तों ये फंड के बारे में बताते बताते ही मैं आपको इतना बताऊंगा कि इन फंड के अलावा भी अगर आप इक्विटी में इन्वेस्ट करो तो अच्छा खासा रिटर्न अर्न कर सकते हो। तो चलिए बताते हैं आपको कि कौन कौन से वो फंड हैं। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं हो इसलिए दोनों फंड्स के बारे में मैंने यहाँ पे कंप्लीट लिख दिया है, जिससे दोस्तों इजीली आपको समझा सकूं और वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं हो। तो दोस्तों पहला हमारा जो फंड है वो आईसीआईसीआई का retirement फंड है और दूसरा हमारा फंड है एसबीआई retirement फंड। ठीक है, पहला फंड है दोस्तों आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल retirement फंड है दोस्तों, डायरेक्ट ग्रोथ डायरेक्ट प्लान है दोस्तों। अब बात आती है कि इसमें एसआईपी, दोस्तों मिनिमम आप सौ रुपये से एसआईपी कर सकते हो, पहली चीज़ तो ये है। अगर हम फंड के साइज की बात करें तो 484 करोड़ का क्या है फंड साइज है। लेकिन दोस्तों इसकी एनएवी की बात करें तो एनएवी कितनी है, छब्बीस पॉइंट अट्ठावन रुपये की है। और कब तक की है दोस्तों, यहाँ पे डेट लिख रखी है मैंने 11 जनवरी 2024 की। क्लियर है। अब देख लीजिए एक्सपेंस रेशियो जो मैंने आपको बताया था, इसका एक्सपेंस रेशियो देख लीजिए 1.02%। नॉर्मली हमारे जो इक्विटी के फंड्स होते हैं उसका एक्सपेंस रेशियो कम होता है, लेकिन देख लीजिए डायरेक्ट प्लान होते हुए भी इसका एक्सपेंस रेशियो काफ़ी ज़्यादा है। एक्सिस लोड यहाँ पे देख लीजिए आपको नील है, बिल्कुल जीरो है, कोई एक्सिस लोड पे नहीं करना है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी समस्या ये है कि यहाँ पे जो लॉकिंग पीरियड आ जाता है वो फाइव ईयर का आ जाता है, मतलब पाँच साल के लिए आप आपका पैसा नहीं निकाल सकते हो, आपका पैसा ब्लॉक हो चुका है। क्लियर है दोस्तों। अगर इसके बेंचमार्क की बात करें तो बेंचमार्क है Nifty 500 total retirement index. Clear है दोस्तों। अल्फा की बात करें दोस्तों तो इसका जो रिटर्न है, रिटर्न से दोस्तों इसने अपना जो बेंचमार्क है उसको बीट करा है कितना परसेंट से, दस पॉइंट सिक्सटी, ten point sixty seven percent से। यहां तक क्लियर है दोस्तों। आगे हम बात करते हैं इसकी असेट्स एलोकेशन की। तो दोस्तों असेट्स एलोकेशन इसकी दो तरीके की है। इसने जो इक्विटी में पैसा इन्वेस्ट कर रखा है वो कर रखा है 94.8%। काफ़ी अच्छी बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा इक्विटी में इन्वेस्ट कर रखा है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बोला था कि म्यूचुअल फंड के अंदर, पूरे म्यूचुअल फंड के अंदर सबसे ज़्यादा रिटर्न आपको इक्विटी के फंड से ही देते हैं। आप किसी भी फंड को उठा के देख लेना, उनकी जो होल्डिंग होएगी, असेट्स एलोकेशन होगी, उसमें इक्विटी आपको दिखेगा। और यहाँ पे इक्विटी देख लीजिए कितना है, 94.8%। अगर 94.8% पैसा अगर यहाँ इक्विटी में लग रहा है और पाँच साल की लॉकिंग पीरियड है तो नॉर्मल सी बात है ना, हम इक्विटी में पैसा लगाएंगे, हम इन फंड के चक्कर में क्यों पड़े, ये चीज़ समझो। क्लियर है। कैश में होल्ड कितना करके चल रहा है, 5.1%। कैश में थोड़ी इसकी ज़्यादा होल्ड करके चल रहा है, लेकिन ठीक है, नॉर्मली इतने फंड लेके चलते हैं पाँच परसेंट तक। चलिए ठीक है। अगर इसके सेक्टर की बात करें तो जो मजबूत सेक्टर है वो है दोस्तों कंस्ट्रक्शन का जो सेक्शन है वो 18.4 है, ऑटोमोबाइल्स का है 12.4 है, एनर्जी का 9.9 है, हेल्थ केयर का 6.1 है, फाइनेंशियल का 9.5 है। तो दोस्तों अगर अभी भी इतना कुछ बताने के बाद भी अगर आप retirement फंड में ही इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ये दो फंड आपके लिए बेस्ट हैं। पहला फंड मैंने आपको बता दिया है, दूसरा हमारा फंड है एसबीआई रिटायरमेंट बेनिफिट्स फंड। ये दोस्तों अग्रेसिव फंड है। दोस्तों एक बार मैं इसके बारे में दो वापस से आपको बता देता हूँ दोस्तों, ये फंड है ना, यहाँ पे जितना भी आपको रिटर्न देखने को मिलेगा ये किसकी तरह वर्क करता है दोस्तों, फ्लेक्सी कैप की तरह। एक तरीके से आप इस फंड को फ्लेक्सी कैप बोल सकते हो, क्योंकि इसका जो रिटर्न है जितने भी दोस्तों उसने इन्वेस्टमेंट कर रखा है फ्लेक्सी कैप के हिसाब से ही कर रखा है। क्लियर है। सेकंड नंबर पे फंड है दोस्तों SBI retirement benefits fund. दोस्तों ये अग्रेसिव हाइब्रिड फंड है। अब ये फंड क्या कहता है ये चीज़ देखो, इसमें मिनिमम एसआईपी कर सकते हो आप पाँच सौ रुपये की। फंड का साइज है दोस्तों एक हज़ार दो सौ पचपन करोड़ का। क्लियर है। एक्सपेंस रेशियो दोस्तों 1.9 परसेंट है, यहाँ पे कितना था 1.02, यहाँ पे 1.09 परसेंट। एक्सपेंस रेशियो उसका भी ज़्यादा है, क्योंकि मैंने आपको बताया retirement के जो फंड होते हैं उसका एक्सपेंस रेशियो आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। अब बात आती है एक्सेस लोड की। एक्सेस लोड जीरो लग रहा है, लेकिन वही समस्या पाँच साल का लॉकिंग पीरियड है। अब आप सोच रहे होगे कि सर आपने रिटर्न वगैरह कुछ तो बताया नहीं, तो देखो रिटर्न की कोई वो नहीं है, ये फंड मैंने सेलेक्ट कर रखे हैं। अब मैं नॉर्मली वीडियो बना के आपको ये बता दूं कि एक साल का रिटर्न ये है, पाँच साल का रिटर्न ये, तीन साल का रिटर्न है, तो उससे कोई मतलब नहीं है। इससे अच्छा आप ये जो उनके जो कंप्लीट फंडामेंटल है उस चीज़ को समझो। क्लियर है। एक्सेस लोड तक हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। अगर इसके बेंचमार्क की बात करें तो उसका बेंचमार्क है C R I S I L hybrid पैंतीस प्लस पैंसठ अग्रेसिव इंडेक्स। क्लियर है। अब इसकी असेट्स एलोकेशन की बात करें तो ये इक्विटी में लगता है 80.3 परसेंट का। देख लीजिए इसमें कितना है 94 परसेंट, इसमें कितना है 80 परसेंट। मैंने आपको पहले ही बता दिया था इक्विटी है ऐसा है दोस्तों जो म्यूचुअल फंड के अंदर काफी अच्छा रिटर्न आपको बना के देता है। डेप्थ के अंदर कितना है दोस्तों 17.9 परसेंट का है और कैश होल्ड कितना लेके चल रहा है 1.6 परसेंट। अगर दोस्तों कैश की बात करें तो काफी अच्छा फंड है, क्योंकि इसमें हो, कैश जो होल्ड लेके चल रहा है ये सिर्फ 1.6 परसेंट का लेके चल रहा है। तो चलिए सर ये चीज़ तो कंप्लीट हो गई। अब बात आती है इसके सेक्टर की। तो ये दो तरीके के सेक्टर में पैसा इन्वेस्ट करता है, पहला करता है इक्विटी के, दूसरा करता है डेप्थ के। डेप्थ में क्या इन्वेस्ट करता है, फाइनेंशियल में करता है 9.9 परसेंट से, ठीक है। इक्विटी में कौन कौन से हैं दोस्तों, फाइनेंशियल है दोस्तों 26.3 परसेंट से, कंस्ट्रक्शन का है 13.3 परसेंट का, ऑटोमोबाइल से 13.6 परसेंट का, कैपिटल गुड्स से 12 परसेंट पे, टेक्नोलॉजी है 8 परसेंट से। तो दोस्तों जितने जितने भी सेक्टर है मजबूत वाले जो स्ट्रांग है वो मैंने कंप्लीट आपको बता दिए। तो दोस्तों कंप्लीट मैंने आपको बता दिया, अगर retirement की प्लानिंग कर रहे हो तो आपको इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या retirement फंड में। कंप्लीट मैंने आपको बता दिया, अभी भी आपके ऊपर है, अगर retirement फंड में आप जाना चाहो तो जा सकते हो, नहीं तो इक्विटी बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों।